जै बद्री विशाल जै बद्री विशाल जै बद्री विशाल जै बाबा के दार जै बाबा के दार जै पापा के दार उत्राखन के गवर्नर गुर्मेची जी यहां के लोक प्रिय मुर्दु भाशी हर पल जिसके चहरे पर स्मीत रहता है ऐसे हमारे पुष्कर सी धामी जी सौसद में मेरे साथी स्रीतिरत्सी रावत जी भाई धन्सी रावत जी मैंद्रबाई भड जी अन्य सभी महरभाव और मेरे प्यारे भाई और बहनो आज बाबा के दार और बद्री विशाल जी के दर्शन करके उनके आशिरवात प्राप्त करके जीवन धन्य हो गया मन प्रसन्य हो गया और ये पल मेरे लिए चिरंजीव हो गये बाबा के सानिद्य में बाबा के आदेश से बाबा की कृपाशे पिछली बार जब आया था तो कुछ शब्द मेरे मुँसे निकले थे वो शब्द मेरे नहीं थे कैसे आए क्यों आए किसे ने दिये पता नहीं है लेकिन यूँ ही मुँसे निकल गया था ये दशक उत्राखन का दशक होगा और मुझे पक्का विश्वास है इन शब्दों पर बाबा के बद्रिविशाल के मा गंगा के निरंतर आशिरवाद की शक्ति बने रहेगी ये मेरा अंतरमन कहता है ये मेरा सवभाग्य है आज मैं आपके बीच इन नई परियोजनाओं के साथ फिर उसी संकल्प को दोहराने आया हूँ और मेरा सवभाग्य है कि आज मुझे आप सभी के दर्शन करने का मोका मिला है माना गाउं भारत के अंतिम गाउं के रुप में जाना जाता है लेकिन जैसे हमारे मुख्यमंत्री जी ने इच्छा प्रगड की अब तो मेरे लिए भी सीमा पर बसा हर गाउं देश का पहला गाउं भी है सीमा पर बसे आप जैसे सभी मेरे साथी देश के ससक्त प्रहरी है और मैं आज माना गाउं को पुरानी यादे ताजा करना चाहता हूँ शायद कुछ पुराने लोग हो उनको याद हो मैं कोई मुख्यमंत्री बन गया प्रदान मंत्री बन गया इसलिए सीमा के इस पहले प्रहरी गाउं को याद कर रहा हो ऐसा नहीं है आज से पचीज साल पहले जब मैं उत्राखंड में भारती जन्रता पार्टी के एक कायर करता की रुप में काम करता था न कोई मुझे जादा जानता था न मेरा उस प्रकार का कोई पब्लिक लाइब था मैं संगढ़न के लोगों के बीच में अपना जीवन गुजारता था काम करता था और उस समय माना में मैंने उत्राखंड भाजपा की कारसंविति की मिटिंग बुलाई थी तो मेरे उत्राखंड के सारे कारकरता मेरे से बहुत उस समय नाराज थे प्रस्न पूतर साब इतना दूर कितनी महनत से जाना पड़ेगा कितना समय जाएगा मैंने कहा भाई जिस दिन उत्राखंड बिजेपी के दिल में माना का महत्वा पक्ता हो जाएगा ने उत्राखंड की जनता के दिल में भाजपा के लिए महत्वा बन जाएगा और और उसी का माना गाउं की मिट्टी की ताकत है यह माना गाउं के मेरे भाई यों बेहनों का आदेश है आदेश आशिरवाद है कि आए लगातार आपके आशिरवाद बने रहते हैं और मैं तो उत्राखंड में नई सरकार बनने के बाद सारवजनी कारकम में पहली बार बोल रहा हूं तो मैं आज जब यहां आया हूँ और माना की धर्ती से मैं पूरे उत्राखंड के भाई बेहनों को हम सब को दुबारा सेवा करने का मोका दिया है इसलिए रिदय से आभार व्यक्ता करता हूँ साथियों 21 सदी के विक्सीद भारत के निर्मान के दो प्रमुक्स तंब है और दूसरा विकास के लिए हर संभव प्रयास आज उत्राखंड इन दोनों ही स्तंभों को मजबूत कर रहा है आज सुबह मैंने बाबा केदार की और बाद मैं बद्रिनाज मिशाल के चर्रों में जाके प्रार्थना की और साथ साथ क्योंकि परमात्मा ने मुझे जो काम दिया है वो भी मुझे करना होता है और मेरे लिए तो देश के 130 करोड की जनता वो भी परमात्मा का रूप है और इसलिए मैंने विकास कारियों की भी समिख्षा की और अब आपके बीच आकर मुझे दो रौक्षे प्रोजेश के सिलान्यास का सौभा के मिला है इससे केदार्णाजी और गुर्दवारा हेमकुंट साहब के दर्शन कमना और आसान हो जाएए गुरुगर्म साहब की हम पर कृपा बनी रहे सभी पुच्च गुरूओं पी हम पर कृपा बनी रहे कि ऐसा प्रवित्त कायर करने का गुरुआं के आशिरवात से हमें अवसर मिला है बाबा केदार के आशिरवात बने रहे और आप कल्पना कर सकते हैं ये रौपे अने खंबे तार अंदर बैठने के लिए कार इतना मात्र नहीं है ये रौपे तेज गती से आपको बाबा के पार ले जाएगा इतना नहीं है इसके होने से इस पर काम करने वाले लोगों से आप कल्पना नहीं कर सकते हैं मेरे देश के 130 करोड देश सबाच्छों के आशिरवात उन पर बैदसने वाले हैं हेमकुन साब पे दुनिया भर में गुरुगरंद साब की पवित्र पूजा करने वाले जितने भी मेरे भाई बहने आज हमें आसिरवात बरसाते होंगे कि आज हेमकुन साब तक का ये रॉप्पे बन रहा है अब कल्पना नहीं दर सकते हैं इसकी ताकत क्या है अब देखना आज UK हो जर्मनी हो कैनेड़ा हो वहाँ पर उत्सव मनाया जाएगा क्योंकि अब हेमकुन साब तक जाने का रॉप्पे बन जाएगा और समय तो बचेगा भक्ति में मन और ज़्यादा लगेगा विकास के इन सभी प्रोजेश के लिए उत्राघन को और देश विदेश के हर आस्तावान स्रद्दालू को मैं आज बहुत बहुत बढ़ा देता हूँ और गुरुवा की कुरपा बने रहे, बाबा के दार की कुरपा बने रहे, बद्री विशाल की कुरपा बने रहे, यही और हमारे सभी स्रमिक साज्जों को भी शक्ती मिले, ताकि वे भी पूरी ताकत से समय सिममा इस काम को पूरा करे, और हम प्रांत ना करे, हर बार प्रांत कफीन इलाका है, यहां काम करना कफीन होता है। हवाएं तेज चलती है। और इतनी इंचाई पर क्रांफना मचे प्राथना करें। कि पूरे काम के दर्म्यान कोई । rental किसी हमारे साथी का नुक्षान न हो जाए यह हम प्राथना करते रहे और जिस भी गाउं के पास वो काम करते हैं वो भगवान का काम कर रहे हैं आप उनको समालना